दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं iFFALCON की तरफ से आने वाली U62 model का सारा डिटेल, क्या कुछ नया इस टीवी में देखने को मिल रहा है, क्या कुछ अपग्रेड करी गई है इस टीवी में, सारा डिटेल इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल पे पहली बार आ रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहले इसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी को देखें तो ये TV three side bezelless design के साथ देखने को मिल रहा है। सेंटर में iFFALCON की ब्रांडिंग करी गई है। बॉडी की बात करें तो प्लास्टिक की बॉडी दी गई है। साइड से देखें थिकनेस कुछ इस टाइप की थिकनेस देखने को मिलेंगे। सारे पोर्ट साइड में देखने को मिल जाते हैं। पोर्ट्स में देखें तो थ्री एच डी एम आई मिलता है जो कि 2.1 वर्जन के साथ है, ई ए आर सी को सपोर्ट करता है। One U S B port, Ethernet, LAN port, A V in and R F input का भी पोर्ट देखने को मिल जाता है। ओवरऑल पोर्ट सारे तरह के दिए गए हैं। यहाँ पे ऑप्टिकल पोर्ट्स मिसिंग है। कनेक्टिविटी में डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट है, साथ ही साथ ब्लूटूथ वर्जन 5.0 का सपोर्ट मिल जाता है। ओवरऑल पोर्ट्स एंड कनेक्टिविटी सभी तरह का प्रोवाइड किया गया है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी का जो रेजोल्यूशन है वो 4K resolution के साथ देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ इस टीवी में 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है और ये टीवी VA पैनल के साथ देखने को मिलती है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो 5000:1 का दिया गया है जिसमें ब्लैक लेवल काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। माइक्रो डिमिंग जोन देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ इस टीवी में H D R ten and H L G का सपोर्ट है। यहाँ पे एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट होता तो ज्यादा अच्छा होता, बट यहाँ पे एच डी आर टेन का सपोर्ट है तो ठीक ठाक है। अगर ओ टी टी वगैरह देखते हैं तो आपको ओ टी टी एक्सपीरियंस भी ठीक ठाक मिल जाएगा। ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छा है। विविड कलर इंजन दिया गया जो कि कलर को भी काफी बूस्ट कर देती है। अगर आप इसमें नॉर्मल चैनल्स वगैरह भी देखते हैं तो काफी अच्छे कलर देखने को मिलेंगे। इस टीवी के साउंड को देखें तो इस टीवी में टोटल आउटपुट 24 वाट का दिया गया है जो कि डॉल्बी ऑडियो डिकोडर के साथ आता है। तो ओवरऑल साउंड एक्सपीरियंस आपको ठीक ठाक मिल जाएगा। काफी लाउडर साउंड है इस टीवी का। वहीं पे इसके ऑपरेटिंग सिस्टम को देखें तो इस टीवी में मिलता है गूगल ओएस, गूगल टीवी का सपोर्ट है जो कि एंड्रॉइड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस टीवी का जो यूजर इंटरफेस है काफी अलग देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इस टीवी में Google Assistant and work with Alexa का सपोर्ट मिलता है। वहीं पे दो G B RAM and sixteen G B internal storage देखने को मिलती है। और इस टीवी में आपको कोई प्रोसेसर अपग्रेड नहीं किया गया है। पिछले साल के लाइनअप में जो प्रोसेसर देखने को मिलता था सेम प्रोसेसर इस टीवी में भी प्रोवाइड किया गया है। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस देखा जाए यूजर इंटरफेस का तो आपको ठीक ठाक मिल जाएगा। इसके प्राइसिंग को देखें तो ये टीवी का जो प्राइसिंग है सारे वेरिएंट का प्राइस आप देख सकते हैं। इसका बेस्ट बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सारे वेरिएंट का बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली आप परचेस कर सकते हैं। बाकी बात आपका क्या ओपिनियन है इस टीवी के बारे में कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। आपको टीवी से रिलेटेड किसी तरह का प्रॉब्लम हो या परचेस करने में किसी तरह का प्रॉब्लम आ रहा होगा तो कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके बता सकते हैं, रिप्लाई आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ इसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।